So hey guys welcome back to my channel love is life 2.0 then आप सुन रहे हो my first crush in my school life. So guys इस स्टोरी को मैं कंटिन्यू करते कर रही हूँ। सो स्टोरी के लास्ट एपिसोड में आपने सुना पीहू घर चली जाती है और देन पीहू की मम्मा को अपनी बेटी को इस हालत में देखकर बहुत बुरा लगता है क्योंकि उसके बैक पे बहुत ज़्यादा मतलब जख्म के निशान पड़े थे, जिसको देखकर उसकी मम्मी के जो है दिल को बहुत ज़्यादा पेन हो रहा होता है मतलब छल्ली छल्ली हो रहा होता है। लेकिन अपने आप को कंसोल करती है और अपनी बेटी को कंसोल करती है। लेकिन पीहू ज़्यादा अपनी मम्मा को बोलती है कि मम्मा मैं ठीक हूँ, डोंट वरी, ऐसे बोल के उनसे बहुत सारी बातें करती हैं। मम्मा कहीं ना कहीं वो भावुक हो जाती हैं, मतलब उनको बुरा लग रहा होता है कि यार क्या हो रहा है, और उनको पता नहीं इतना अपनी बेटी के लिए इतना बुरा लग रहा होता है कि वो क्या ही कर सकते हैं। वो अपने दोनों बच्चों में से किसी एक को भी चूज़ नहीं कर सकती हैं। हाँ, गलती से भी अपनी बेटी को मीन्स पीहू को यहाँ से भगा कर ले जाने का वो ट्राई भी करती तो इनके जो ग्रैंड पा रहते हैं ना, जो इनके दादू जो रहते हैं ग्रैंड पा, वो इन दोनों को किसी को भी नहीं छोड़ते, इसलिए मम्मी ना चाहते हुए भी यहीं पे रुक रही होती है। उसके बाद उसकी मम्मी उसे सहला रही होती है, उसके साथ बहुत प्यार से देख रही होती है, उसके फॉरहेड के ऊपर किस करती है। बोलते हैं ना जान की सारी जो दर्द रहता है ना वो साइड हो जाता है जब आप मम्मी के बाहों में आई I mean mean, उनके गोद में सो जाओ तो सारे दर्द से हमें निजात मिल जाता है। आई I mean mean, क्या बोलते हैं उसको, सारे दर्द से हमें छुटकारा मिल जाता है। सेम पीहू के साथ भी हो जाता है। जो उसके बैक पे जितना भी पेन था ना, मम्मा के जो गोद में आने के बाद, उनके गोद में सोने के बाद उस सारा पेन साइड हो जाता है और वो बहुत गहरी नींद में सो जाती है। और उसके बाद जो मम्मा रहती है पीहू के फॉरहेड पे किस करके वहाँ से बाहर चली जाती है। मैं बहुत जल्दी तुम लोग को यहाँ से निकालूंगी, तुम चिंता मत करो और तुम्हें सहना नहीं पड़ेगा। तुमने चौदह पंद्रह सालों से यहाँ अपनी पूरी ज़िंदगी ये सब सहा है, लेकिन अब नहीं सहोगे बेटा, आई प्रॉमिस. ऐसे बोल के मम्मा वहाँ से चली जाती है। एंड दूसरे साइड जो प्रीति रहती है यार, वो तो बहुत ज़्यादा मतलब वो दुखी रहती है, मतलब दुखी आत्मा बन गई रहती है कि वो सोच रही थी कि निखिल ये सब मेरे साथ कैसे कर सकता है, मैं उसे इतना प्यार करती थी और वो मेरे साथ ये सब, यार आह, मैं क्या करूँ उसके साथ, उसको मार दूँ क्या, ऐसे बोल के वो गुस्सा कर रही होती, चिल्ला भी रही होती, रो भी रही होती है। <clears throat> अब ना जो सर रहता है ना, अपने नेट <clears throat> नेल डाउन करके वो बैठी थी और वो सोच रही होती है कि यार क्या हो रहा है, ऐसे बोल के जो प्रीति रहती है ना वो सोच रही होती है। उसी रास्ते से हमारी मीरा भी जा रही होती है, लेकिन अपनी सिस्टर को इस तरीके से देखकर वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाती है और उनके पास जाकर बैठते हुए बोलते हैं दीदू क्या हुआ, कुछ प्रॉब्लम हुआ है? तो बोलते हैं तुझे पता है क्या प्रॉब्लम हुआ है, तो फिर क्यों बोल रही है? तो सामने से बोलते हैं दीदू यार जो भी हुआ है अच्छे के लिए हुआ है, मैं बस इतना सलाह दे सकती हूँ और कुछ भी नहीं। तो उसके दीदू बोलते हैं तुम्हें पता है ना? तो बोलते हैं हाँ मुझे पता है।
और तुम्हारे साथ जो भी हुआ सब अच्छा ही हुआ, अच्छे के लिए ही हुआ है, तो आप इतना क्यों फिक्र मतलब कर रहे हो? आपको पता है ना अगर उस टाइम ये सब नहीं होता तो आप उस दलदल में चले ही जाते और उस बंदे के हाथों की बस खिलौना बन के रह जाती। वो जैसा आपको चलने बोलता वैसे ही आप चलते। सो अच्छा ही हुआ है ना यार। अब अभी अपने लाइफ में देखा ही क्या है बताओ। वैसे भी मैं शॉक्ड हूँ कि आपने बीएफ क्या सोच कर बनाया उसे। दिखने में भी फट्टू है, कोई दिखने में ढंग का तो है नहीं उसका फेस, तो आप उसको किस एंगल से उसको पसंद किया आपने? ऐसे बोल के अपनी दी को समझा रही होती है, चिढ़ा रही होती है, लेकिन उसकी दी से बोलती है देखो प्यार किसी के फेस या उसके बिहेवियर से मतलब उसकी मतलब खूबी को देखकर होता है यार। वो जिस तरीके से हमें केयर करता है उस तरीके से हमें मोहब्बत होती है। मैंने उसका कोई मतलब पैसा नहीं देखा ना उसका कुछ भी नहीं देखा, मुझे वो अच्छा लगा, मुझे लगा कि ये मुझे समझता है, इसलिए मैं उसके करीब गई थी और कुछ नहीं। तो सामने से बोलती है वो, अच्छा मतलब ये सब हुआ है, तो आपको पता ही है कि वो आपका फ्रेंड है, फ्रेंड था तो गुड फ्रेंड से गुड ही फ्रेंड रहने देते, उसको अपना बॉयफ्रेंड बनाने की आपकी मतलब हिमाकत ही कैसे हुई? तो उसकी दी बोलती है देख अब मेरा फ्रेंड था मुझे पता है, और मुझे ये भी पता है मैंने उसको गलती से किया, शायद मैंने कोई वो ही किया था, पाप किया था, इसलिए मैंने उसको अपना बॉयफ्रेंड बनाया था। तो उधर सामने से मीरा बोलती है हाँ ऐसा हो सकता है, वैसे भी अच्छा हुआ कि आपको उससे छुटकारा मिल गया, मुझे तो लग रहा था कि यार उनकी शादी आपसे होती तो मैं उसको तो जीजा बोल बोल के थक जाती, और कहीं वो मुझे फ्लर्ट करता तो मेरे हाथों से दो तीन चपेट वो खा ही लेता। ऐसे बोल के जो मीरा रहती है स्माइल करने लगती है, वो हंसने लगती है। तो ये बात सुन के कहीं ना कहीं हमारी मीरा सॉरी मीरा की सिस्टर आई मीन प्रीति भी स्माइल करना स्टार्ट कर देती है। प्रीति अपने सिस्टर के सर पे पैट करते हुए बोलती है हम्म मुझसे आधे घंटे छोटी हो लेकिन इतना ज़्यादा दिमाग है। तो सामने से मीरा बोलती है हेलो दीरू, मैंने बस आधे घंटे आने में मतलब आधे घंटा आपसे लेट हुई हूँ आने में और कुछ नहीं, ओके। और वैसे भी मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, और सबके सामने आपको दीदू बुलाने में तो बड़ा ही मज़ा आता है, ऐसा लगता है किसी ओल्ड वुमेन को मैं अपनी दीदू बुला रही हूँ। तो सामने से जो हमारी प्रीति रहती है वो गुस्से से उसके साइड देते हुए बोलते क्या बोल रही हूँ फिर से बोलो। तो बोलते नथिंग दीदू, वो वो ममा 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 बुला रही है, मैं जा रही हूँ। ऐसे बोल के वहाँ से जो मीरा रहती है खिसक जाती है। और दूसरी साइड जो मम्मा रहती है पीहू की, वो किसी के साथ कॉल में बात कर रही होती है और उससे इंफॉर्मेशन मांगने का मतलब रिक्वेस्ट कर रही होती है। तो सामने से वो बंदा भी वो रिक्वेस्ट है जो उसने रिक्वेस्ट किया था मम्मा ने, वो सारा रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेता है, लेकिन वो बोलता है मैं इसका दो गुना पैसा लूँगा क्योंकि इसमें मेरी भी जान खतरे में आ सकती है। तो सामने से मम्मा बोलती है डोंट वरी, तुम्हें जितना पैसा चाहिए मैं दूंगी, मुँह दाम दूंगी, तुम बस मेरा काम करो बस और कुछ नहीं। वैसे भी तुम उसके साथ अगर काम भी करोगे, अगर एक भी गलती हुआ तुम अपनी जान से जाओगे, उससे अच्छा है मेरे साथ ही कर लो।
मेरे साथ करोगे तो तुम्हें ही मुनाफा होगा और कुछ नहीं। तो सामने से वो बंदा सोचते हुए बोलता है हम्म, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने तो पहले ही बताया, बस मुझे अपना पैसा टाइम टू टाइम चाहिए। तो सामने से मम्मा बोलते हैं डोंट वरी, तुम्हें तुम्हारा पैसा मिल जाएगा, बस मैंने जो काम किया है, मतलब काम दिया है ना, वो सारा काम तुम्हें करना होगा। तो सामने से वो बंदा जो रहता है वो बोलता है ठीक है, ऐसे बोल के वो कॉल कट कर देता है। और दूसरी साइड जो मम्मा रहती है उस मोबाइल के साथ देखते हुए बोलती है आई होप मैंने जो इसको काम दिया है ये जल्दी निपटाए, ताकि मैं यहाँ से अपने बच्चों को लेकर बहुत दूर चली जाऊँ। ऐसे मम्मा सोच रही होती है। और इधर हमारी पीहू आराम से सो जाती है। जब वो उसकी आंखें खुलती है ना, मतलब हल्का हल्का सा, तो अपनी मम्मा को मतलब टच करने लगती है कि यार यहाँ पे मम्मा है नहीं। जब पाती है कि वहाँ पे मम्मा है ही नहीं तो उसको बहुत बुरा लगता है। इधर उधर देखती है तो उसको लगता है शायद वो रूम से चली गई हैं। देन वो देखते हैं कि उनको बहुत अच्छे से मम्मा ने कैरी किया है, मतलब ब्लैंकेट वगैरह लगाया है और उनके गले के नीचे पिलो भी रखा है जिससे उनको पेन ना हो। तो ये सब देख करके हमारी पीहू जो रहती है बड़ा स्माइल करने लगती है। ये चीज़ उसको बहुत पसंद आता है। हाँ, हमारी मम्मा हमारा बहुत ख्याल रखती है, I know डांट भी पड़ता है और मैं कोई भी मतलब मॉम के बारे में गलत नहीं बोलूँगी क्योंकि सारी मॉम एक जैसी होती हैं, हमेशा हमें लविंग देती हैं और गुस्से के टाइम गुस्सा भी करती हैं और प्यार के टाइम बहुत ज़्यादा प्यार निछावर करती हैं। सेम हमारी पीहू के साथ भी यही होता है, लेकिन उसकी मम्मा उसको कुछ ज़्यादा ही मोहब्बत करती थी। देन उसके बाद जो पीहू की मम्मा रहती है नीचे अपने डिनर का प्रिपरेशन करने लगती है और दूसरी साइड जो पीहू रहती है अपना क्लास का जो नोट्स रहता है ना, मतलब उनका जो काम रहता है, वर्क रहता है, उस वर्क को निपटाने लगती है। और उसको निपटाने के बाद आराम से बेड पे लेटते हुए बोलती है फाइनली यार ख़त्म हो गया। मैं कब से सोच रही थी ये ख़त्म ना क्यों नहीं हो रहा है, ख़त्म नहीं हो क्यों नहीं हो रहा है, बट अब हो गया। ऐसे बोल के पीहू बहुत खुश हो जाती है। देन ऐसी नाइट भी चली जाती है। Then next morning next morning जो पीहू रहती है अपनी मम्मा की चिक्स पे किस करते हुए बोलती है मम्मा मैं जा रही हूँ, अभी अपना ख्याल रखो और प्लीज़ अपना भी lunch time to time lunch breakfast time to time आप लिया करो, आई बात समझ में। ऐसे बोल के मम्मा को डांट के वहाँ से निकल जाती है। पीछे से मम्मा स्माइल करती है, बोलती है मेरे बच्चे कितनी जल्दी बड़ी हो रही है। ऐसे बोल के मम्मा स्माइल करती है। दूसरे साइड जो पीहू रहती है बहुत खुश रहती है क्योंकि उसको जाकर प्रीति से मिलना रहता है। उसके मतलब दिल में बहुत सारे क्वेश्चन चल रहे होते हैं, लेकिन उन क्वेश्चन का आंसर उसको पता नहीं था। लेकिन उसके लिए कहीं ना कहीं प्रीति के ए, मतलब प्रीति को लेकर कुछ फीलिंग थी जो वो बस अपने दोस्तों को शेयर करती थी, बट अभी तक उसने प्रीति को नहीं शेयर किया है क्योंकि उसको भी पता है कि अभी अभी इसका ब्रेकअप हुआ है। तो शायद इसका मतलब ये हो सकता है कि इसको प्यार से थोड़ा सा दूर रहना पसंद हो सकता है या फिर गुस्सा होगा या समथिंग कुछ भी। ऐसे बोल के जो पीहू रहती है वो अपने ड्राइवर के साथ वहाँ से निकल जाती है। अपने स्कूल पहुँचने के बाद अपने ड्राइवर अंकल को बाय करती है और अपने क्लास के साथ बढ़ जाती है।
क्लास के साइड जा ही रही होती है कि आते समय मतलब जाते समय जो हमारी पीहू रहती है ना, जा रही होती है, देन प्रीति आ रही होती है। इसी बीच इन दोनों के बीच टक्कर हो जाता है। टक्कर की वजह से दोनों नीचे गिर जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी प्रीति नीचे और देन पीहू ऊपर हो जाती है और ये बहुत ज़्यादा एक दूसरे के क्लोज थे। देन जो प्रीति रहती है ना, पीहू के मतलब इस तरीके का रिएक्शन देखकर वो खुद चौंक जाती है, बोलती है यार आप देख कर क्यों नहीं चलते हो? तो सामने से पीहू बोलती है यार मैं देख कर चल रही थी, आप आप मेरे साथ आके टकरा गई हो, इसमें मेरा कोई भी फॉल्ट नहीं है। तो सामने से प्रीति बोलती अच्छा बाबा ओके ओके फाइन, वैसे इतना जल्दी में आप कहाँ जा रहे हो? तो सामने से पीहू बोलती है यार देखो क्लास का टाइम हो रहा है इसलिए मैं इतनी जल्दबाजी में जा रही हूँ। तो बोलती है अच्छा ये बात है, ऐसी कोई बात नहीं है, आप आराम से जाओ, वैसे भी वहाँ पे जाओगे अगर इस तरीके से टूटी फूटी हालत में जाओगे तो आप ही को ही प्रॉब्लम होगा, उससे अच्छा है आप आराम से जाओ। तो ये बात सुन के प्रीति बोलती है, सॉरी पीहू बोलती है ओके फाइन। तो प्रीति के साइड देखते हुए पीहू बोलती है वैसे आप कहाँ जा रहे हो? तो बोलते हैं कहीं नहीं, वो मीरा आपको आज लेट हो गया है ना, तो मैं तो आज जल्दी आ गई थी, लेकिन मीरा आज उसको बहुत लेट हो गया, तो उसको मैं बस चेक करने आई थी कि वो आई है या नहीं। तो बस गेट के पास जा रही थी तो सामने से पीहू बोलती है अच्छा मैं भी आऊँ? तो बोलती है हाँ बट आपका क्लास? तो बोलती है हाँ अभी है ना दस मिनट, तो मैं आ सकती हूँ। ऐसे बोल के दोनों जो है बात करते करते गेट के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं। पीहू भी उससे बहुत सारी बातें कर रही होती हैं। प्रीति को कहीं ना कहीं पीहू के साथ मतलब टाइम स्पेंड करना बहुत अच्छा लगता है। हाँ कहीं ना कहीं ये इनके बीच ये जो नज़दीकियाँ हैं ना वो अभी अभी कुछ टाइम कुछ दिन पहले से ही हैं। प्रीति और पीहू इतने करीब आ गए हैं सिर्फ निखिल की वजह से, लेकिन ये नज़दीकियाँ इनके बीच की जो है ना बातें जो रहती हैं उनको एक दूसरे के सामने लाने से डर सा लगता है। और जो पीहू रहती है ना वो तो बहुत ज़्यादा डरती है, क्योंकि यार वो नहीं चाहती है कि अभी अभी जिससे वो मिली है, जिसको अपनी फ्रेंड समझ रही है, कहीं उसका मैं दिल ना दुखाऊं। ये सारी बातें जो है प्रीति के माइंड में चल सॉरी पीहू के माइंड में चल रहा होता है। प्रीति बोलते हैं हे क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम है? तो बोलते हैं नहीं वैसे आज आप बहुत क्यूट लग रहे हो। तो सामने से ये बात सुन के प्रीति थोड़ा सा ही फील करते हुए बोलते हैं सीरियसली, या फिर मुझे बस चने के झाड़ पे आप चढ़ा रहे हो? तो बोलते नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, सच में आप बहुत क्यूट हो, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिक्कत नहीं है तो क्या आप मुझे ट्यूशन पढ़ाओगे? तो बोलते हैं बट आपका और मेरा तो जो सिलेबस अलग है, सब्जेक्ट ही अलग है, तो मैं आपको कैसे पढ़ाऊँ? तो बोलती है उप्स मैं भूल गई थी, ऐसे बोल के अपना सर नीचे कर लेती है।
तो सामने से पीहू के साइड प्रीति देखती हुई बोलती है, हे रिलैक्स, ऐसा करो कि हम साथ में पढ़ने बैठ जाते हैं। अगर कोई इंसान अकेले पढ़ने बैठता है तो उसका मन बिल्कुल पढ़ाई के ऊपर नहीं रहता है। तो एक काम करो, हम दोनों एक साथ पढ़ने के लिए बैठते बैठ जाते हैं, आप अपना कर लेना, मैं अपना कर लूँगी। तो इस बात से पीहू एग्री हो जाती है। कुछ टाइम के बाद वहाँ पे मीरा आ जाती है और बोलते हैं, दी यार I am sorry, वो एक्चुअली ना मेरा ड्रेस ख़राब हो गया था, इसलिए मैंने न्यू ड्रेस चेंज कर ली है, इस वजह से बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। तो बोलते हैं नहीं अभी बाकी है टाइम, दस मिनट तो था, और कितना टाइम बचा है, ऐसे बोल के अपने मतलब मोबाइल के मोबाइल बोल रही हूँ यार, घड़ी के साइड देखती है तो घड़ी पे अभी भी पाँच मिनट बचे थे। तो बोलते हैं चलो अब क्लास के साइड पाँच ही मिनट बचे हैं। तो बोलते हैं अच्छा ठीक है। ऐसे बोल के तीनों जो है बहुत लंबी कदमों से अपने क्लासरूम के साइड बढ़ जाते हैं। पीहू के साइड जो हमारी मीरा रहती है देखते हुए बोलती है आप आप हमारे दी के साथ आजकल बहुत दिख रहे हो। तो सामने से पीहू बोलते हैं हाँ क्यों नहीं दिखना चाहिए। तो बोलते हैं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे अच्छा लगता है कि आप मेरी दी का ख्याल रखते हो, मेरी दी के साथ रहते हो। पता है मेरी दी कितना खोई खोई रहती है, बट आजकल तो कुछ ज़्यादा ही, बट आपके साथ ये बहुत खुश रहती हैं। बट प्लीज़ यार मेरी दी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। ये बात सुन के प्रीति और पीहू दोनों साई फील कर रहे होते हैं, उनका दोनों का जो फेस रहता है ना रेड हो गया था। तो जो मीरा रहती है वो बोलती क्या हुआ, आप दोनों चुप क्यों हो? तो सामने से पीहू बोलती है नहीं आपने कुछ ऐसा ही मतलब बात बोला है जिसकी वजह से हम दोनों चुप हैं। तो मीरा बोलती है मैंने ऐसा क्या बात बोला है? तो सामने से पीहू बोलती है एक्चुअली आपने जो बोला है उसका मीनिंग मैं समझ गई, डोंट वरी. ऐसे बोल के जब पीहू रहती है वहाँ से चुपचाप अपने क्लास के साइड बढ़ जाती है। देन जो मीरा रहती है अपनी दी के साइड देखते हुए बोलती है दी मैंने कुछ गलत बोल दिया क्या? तो बोलती है नहीं तुम तुमने क्या गलत बोला, तुमने ठीक बोला, वैसे भी तुम कौन सा मेरे से छोटी हो, बस थर्टी मिनट का अरक फ़र्क है। ऐसे बोल के जब मीरा रहती है ना ये बात सुन के बहुत स्माइल करने लगती है। बोलती है दी यार सीरियसली आप ये सब बोल रहे हो, हाँ कभी तो आप ये सब बोलते नहीं हो। तो बोलती है अच्छा चल मेरी माँ क्लास तो चलें क्लास पे। तो बोलती है हाँ चलो ना, मैंने रोका है क्या, आपको पकड़ा है? तो बोलती नहीं बट तुम मेरे से इसी तरीके से बात करोगे तो हम दोनों क्लास के लेट हो जाएंगे, और you know ना अगर क्लास के लेट हो गए तो हमारी क्लास टीचर हम दोनों को नहीं छोड़ेगी अगर हम दोनों इस तरीके साथ में क्लास में लेट एंट्री लेंगे तो। तो सामने से मीरा बोलती है हाय मेरी टीचर, उप्स मेरी दी, ऐसे बोलती है। तो सामने से वो बोलती है चलें। तो ये दोनों जा रहे होते हैं अपने क्लास में। तो पीहू बोलती है ठीक है तू बैठ जा, मैं मैं तो बोलती क्या कुछ प्रॉब्लम है? तो बोलती नहीं नथिंग, अब बैठ रही हूँ ना यहाँ पे। तो ऐसे बोल के वो भी वहीं पे बैठ जाती है। दूसरे साइड जो हमारी पीहू रहती है अपनी क्लास में एंट्री करती है। एंटर करने के बाद अपनी फ्रेंड मतलब जैस्मिन को देखकर खुश हो जाती है। जैस्मिन के पास जाकर बैठते हुए बोलते हैं यार पता नहीं मुझे मीरा की बात ना सुन के बहुत अच्छा लगा, मुझे समझना चाहिए यार, कुछ तो कुछ तो समथिंग है। ऐसे बोल के जो पीहू रहती है ना, बहुत ज़्यादा साई फील कर रही होती है और उसका पूरा फेस भी रेड हो गया था। और ये बात सुन के जैस्मिन को पता नहीं भाई उसका दिमाग इतना क्यों ख़राब हो जाता है। वो गुस्से से उसके साइड देखती है, बोलती है क्या मतलब है तुम्हारा, हाँ बोलो मेरे को बोलो, आ, मीरा के बारे में क्या बात कर रही थी? तो पीहू बोलती है यार वो तो बहुत क्यूट है, इनोसेंट है, प्यारी है और सच बताऊँ बहुत नटखट भी है। हाँ बट वो जो बोलती है मुझे बहुत पसंद आया, उसने अभी जो बोला वो भी मुझे बहुत पसंद आया। ऐसे बोलती है पीहू भाई वो तो बड़ा ही मतलब उसके बारे में तारीफ कर रही होती है मीरा की। तो ये सब सुन के ना जैस्मिन को पता नहीं उसके तन बदन में आग सी लगना स्टार्ट हो जाता है, मतलब सुलग जाती है यार, सुल जाती है, क्या बोलते हैं उसको, समथिंग कुछ सुल जाती है, जिसकी वजह से उसके पूरे बॉडी से ना मतलब एक अजीब सी ऑरा फील हो रही होती है, मतलब गुस्से वाली। तो ये बात सुन के जो पीहू रहती है ना वो बोलती है बट तुम्हें क्या हुआ है, ऐसे बोल के पीछे अपना फेस टर्न करती है। तो देखती है जैस्मिन बहुत ज़्यादा गुस्से में है, उसका फेस भाई हाय, उसका फेस जो है ना देखकर पीहू को ऑटोमेटिकली हंसी आना स्टार्ट हो जाता है, उसकी हंसी छूट जाती है। वो हंसते हुए बोलती है हो एम जी तुझे क्या हुआ, तू इस तरीके से क्यों दिख क्यों रही है, मतलब कुछ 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 हुआ है क्या? तो सामने से जैस्मिन बोलते हैं नथिंग, कुछ नहीं हुआ है, ऐसे बोल के खुद के गुस्से पे कंट्रोल करने का ट्राई कर रही होती है। लेकिन भाई वो जब भी मतलब मीरा की बात सुनी थी ना तब से उसके माइंड में पता नहीं मीरा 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 चल रहा था, जिसकी वजह से उसके गुस्से का लेवल हाई हो जाता है। लेकिन खुद के ऊपर कंट्रोल करती है, बोलती है नथिंग, कुछ नहीं, ऐसे बोल के अपना बुक निकालती है और पढ़ने बैठ जाती है। लेकिन जब तक जो टीचर नहीं आती ना तब तक पीहू उससे बात करने का ट्राई कर रही होती है, लेकिन जैस्मिन बिल्कुल बात नहीं कर रही होती है। उसको तो पता नहीं ऑटोमेटिकली इतना गुस्सा क्यों आ रहा है, उसे खुद को नहीं मालूम था। और वो खुद हमारी पीहू से भी बात नहीं करना चाहती थी क्योंकि वो उससे नाराज़ थी, बट क्यों थी ये भी उसको नहीं पता। एंड दूसरे साइड जो यश रहता है ना अपना हिमांशु के साथ बैठ के सारी बातें सुन रहा था और देन उसको कुछ ना कुछ ना गड़बड़ लग रहा था, मतलब कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है बेबी, ऐसा वाला उसके मुँह से आवाज़ निकलती है, मतलब बात निकलती है। ये बात सुन के वो बोलते हैं हाँ मुझे पता है क्या गड़बड़ है। तो बोलता है हाँ बताओ ना क्या गड़बड़ है मेरी जान। तो बोलता है मैं बाद में बताऊंगा बट अभी नहीं, अभी बस यहाँ पे बस नोटिस करो इनके बीच और क्या चलता है। तो बोलते हैं हम्म, ऐसे बोल के वो दोनों एक दूसरे के हाथ पे हाथ रख के इन दोनों को ही देखे जा रहे होते हैं। पीहू बात करने का ट्राई कर रही होती है लेकिन जैस्मिन बिल्कुल बात नहीं करना चाहती थी।
और कहीं ना कहीं पीहू को भी थोड़ा सा मतलब गुस्सा आ रहा होता है कि यार ये मेरे से बात क्यों नहीं कर रही है, क्योंकि यार अगर आपकी बेस्टी आपसे बात ना करे ना तो आपके दिल को बहुत ज़्यादा हर्ट होता है। सेम कंडीशन हमारे पीहू के साथ भी हुआ था। वो जितना भी बात करने का ट्राई जैस्मिन से कर रही होती है, जैस्मिन उतना ही उसे इग्नोर मार रही होती है। और दूसरे साइड जो हमारी प्रीति रहती है वो मीरा के साथ बैठी थी। मीरा बार बार पीहू का नाम ले रही होती है और अपनी दी से बात कर रही होती है। और ये सारी बात सुन के कहीं ना कहीं प्रीति को गुस्सा आ रहा होता है, क्योंकि वो बार बार वैसे ही जैसे पीहू बोल रही होती है वैसे ही मीरा भी बार बार पीहू का नाम ले रही होती है। ये बात सुन के कहीं ना कहीं उसे भी बहुत गुस्सा आ रहा होता है, लेकिन ये गुस्सा भी कुछ टाइम के लिए था क्योंकि वहाँ पे टीचर की एंट्री हो जाती है। टीचर की एंट्री के साथ ही सारे स्टूडेंट्स जो हैं टीचर के लिए खड़े हो जाते हैं। देन टीचर उन सभी से बात करती है। सभी से बात करने के बाद अपना क्लास स्टार्ट करती है। जो चैप्टर चल रहा होता है उसे वो कंटिन्यू कर रही होती है। इस इस चैप्टर में female and male body hormones के बारे में मैम पढ़ा रही होती हैं। इस टॉपिक को सुनते ही जो मीरा रहती है ना, उसे कहीं ना कहीं जैस्मिन की याद आना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि जो मैम बता रही थी ना हमारे हमारे बॉडी के पार्ट्स, आई मीन जो इम्पोर्टेंट रहता है हार्मोन, जो कि किसी भी इंसान को देखकर अट्रैक्ट हो जाता है, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो पपी हो या कुछ भी हो यार, छड्डो कि कुछ भी रहता है उसे देखकर अट्रैक्ट हो जाता है। इन सारे टॉपिक के बारे में टीचर पढ़ा रही होती है, लेकिन इसी बीच मीरा को जैस्मिन की याद आ जाती है। वो किस तरीके से जैस्मिन को सताती है, किस तरीके से उसे मतलब फ्लर्ट करती है, किस तरीके से उसको बुली करती है, किस तरीके से उनको परेशान करती है। और फर्स्ट तो वो किस, ये सब कुछ मीरा के माइंड में चल रहा होता है। और दूसरे साइड जो प्रीति रहती है ना, ये बात सुन के उसका दिमाग ख़राब हो जाता है, क्योंकि उसके माइंड में चल रहा होता है यार अभी मेरा ब्रेकअप हो गया है, मेरा बॉयफ्रेंड ने मेरे साथ चीटिंग किया है और ये मैम मेरे को ये पढ़ा रही है, ये बोल के वो गुस्सा हो रही होती है। तभी जो हमारी प्रीति रहती है ना, उसकी नज़र मीरा की कॉपी के पेज पे पड़ती है, जो कि हमारी जो मीरा थी ना वो परेशान कर रही होती है कि पीहू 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 बोल के मतलब परेशान कर रही होती है प्रीति को। उस टाइम उसने पेज पे पीहू का नाम लिखा था। उस नाम को देखकर प्रीति के दिमाग में बस पीहू का बात जो है चल रहा होता है, जिस तरीके से उसने स्टार्टिंग से लेकर अभी तक उसका हेल्प किया था। देन निखिल से चुंगुल नहीं, निखिल के चुंगुल से उसने कैसे उसको छुड़ाया था, ये सारी बातें जो है हमारी प्रीति के माइंड में चल रहा होता है। सो हे गाइस, देखते हैं कि इसके नेक्स्ट एपिसोड में क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। सो देखेंगे आप नेक्स्ट एपिसोड में। Okay then thank you so much. But I am sorry मैं जिस तरीके से स्टोरी अपलोड नहीं कर रही हूँ, एक्चुअली बात यह है कि बीते कुछ दिनों में मैंने अपने एमपी का बीएल नहीं किया है, इसलिए मेरे से मतलब होता होता तो है, रिकॉर्ड हो जाता है, बट अपलोड करने में मेरे को दिक्कत हो जाता है, क्योंकि किसी से एच टी लेना बहुत डिफ़िकल्ट होता है guys. So but I will try कि जल्दी मैं बीएल करवा लूँ और स्टोरी आपको कंटिन्यूसली आपको मिल सके। Thank you so much, love you all, bye bye.